जो Rhea Pillai तलाक लेने के बावजूद Sanjay Dutt के खर्चे पर अय्याशी कर रही थी और Sanjay Dutt के पैसे अपने तब के बॉयफ्रेंड Leander Paes पर उड़ा रही थी, वो Rhea Pillai आज Leander Paes से भीख मांग रही है। तब जब Leander Paes अपनी करंट गर्लफ्रेंड kim sharma के साथ अय्याशी कर रहे हैं, लेकिन महीने का एक लाख खर्चा Rhea Pillai को देने के लिए तैयार नहीं। इस कहानी की शुरुआत तब से हुई जब Sanjay Dutt की पत्नी होते हुए Rhea Pillai का Leander Paes के साथ affair चल गया। Sanjay Dutt और Rhea Pillai सेपरेट तो हो गए थे, लेकिन डिवोर्स होने में टाइम लग गया। इस बीच क्योंकि डिवोर्स नहीं हुआ था, इसीलिए Rhea Pillai ने ना Sanjay Dutt का घर छोड़ा और ना ही Sanjay Dutt के क्रेडिट कार्ड्स उन्हें दिए। Rhea Pillai Leander Paes के साथ इंटरनेशनल ट्रिप पर जाती थी और Sanjay Dutt के क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग किया करती थी। क्रेडिट कार्ड के बिल्स, इलेक्ट्रिसिटी बिल्स, ये सब Sanjay Dutt ही चुकाया करते थे और Rhea Pillai मजे से Leander Paes के साथ रहती थी। लेकिन इसके बाद वक्त का सिक्का पलटा। Sanjay Dutt के साथ Rhea Pillai का डिवोर्स हो गया और Rhea Pillai ने Leander Paes के साथ शादी कर ली और शादी से एक बच्चे को जन्म दिया। लेकिन कुछ सालों बाद Rhea Pillai और Leander Paes में झगड़ा होने लगा और ये दोनों भी अलग हो गए। डिवोर्स के बाद ये तय हुआ कि Leander Paes मंथली Rhea Pillai को एक लाख रुपया खर्चा देंगे और घर का रेंट भी देंगे। Leander Paes ने कुछ महीनों तक ऐसा किया, लेकिन इसके बाद Leander Paes ने पैसा देना बंद कर दिया। तो Rhea Pillai एक बार फिर से कोर्ट में पहुंची और Rhea Pillai ने कोर्ट से अर्जी की कि Leander Paes एक लाख रुपया मंथली जो देते थे वो दे, क्योंकि मेरा गुजारा नहीं हो पा रहा है। Rhea Pillai के कोर्ट में ये एप्लीकेशन देने के एक साल तक भी Leander Paes कोर्ट में हाजिर नहीं हुए। जब कोर्ट ने सख्ती बरती तो Leander Paes ने कोर्ट में जवाब दिया कि वो अब कोर्ट में पेश नहीं हो सकते हैं, वो बिजी हैं अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर, उनके पिता बहुत बीमार है और उनकी देखरेख उन्हें करनी पड़ती है, पिता के साथ रहना पड़ता है, इसीलिए वो इस वक्त कोर्ट की हियरिंग में नहीं आ सकते। Rhea Pillai इधर Leander Paes से वो एक लाख रुपया चाहती थी, क्योंकि Rhea Pillai को Leander Paes की पर्सनल लाइफ के बारे में बहुत कुछ पता चल रहा था। जिस वक्त Leander Paes कोर्ट में ये कह रहे थे कि मेरे पिता बीमार है, उस वक्त सोशल मीडिया पर उनके और kim sharma के हॉलीडेज के, रोमांटिक डिनर्स के, मुंबई में साथ में वर्कआउट करने के सारे पिक्चर्स सोशल मीडिया पर सभी लोग देख रहे थे। बस Rhea Pillai ने इन्हीं वीडियोस और पिक्चर्स को सबूतों के रूप में जुटाना शुरू किया और कोर्ट की हियरिंग में Leander Paes को एक्सपोज किया। Rhea Pillai ने कोर्ट में जज के सामने Leander Paes और kim sharma की पिक्चर्स पेश की, जिसमें उन्होंने कहा कि ये अपने पिता का कोई ख्याल नहीं रख रहा है, पिता की बात जो है वो वो झूठी कहानी है, ये तो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ मजे से घूम रहा है, वेकेशंस पर जा रहा है, लेकिन इसके पास अपनी बच्ची को देने के लिए एक लाख रुपए मंथली भी नहीं है। Rhea Pillai को अब Leander Paes से मंथली एक लाख रुपए लेने के लिए इतनी मुश्किल हो रही है। ये सिचुएशन कह सकते हैं कि हूबहू वैसी है कि जब Rhea Pillai Sanjay Dutt से अलग तो हो गई थी, लेकिन Sanjay Dutt से खर्चा तब भी ले रही थी जब वो अपने नए बॉयफ्रेंड के साथ रह रही थी। कहते हैं ना, वक्त फिर से घूम कर आता है, तो वही कुछ हुआ है Rhea Pillai के साथ। इधर बात करें Leander Paes की, तो Leander Paes kim sharma के साथ वाकई में कुछ महीने पहले सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव थे, लेकिन पिछले कुछ समय से दोनों के साथ में ना एक फोटो आई है ना ही कोई वीडियो आई है। ऐसे में क्या माना जा सकता है कि इस कोर्ट केस के कारण ही Leander Paes सोशल मीडिया पर इनएक्टिव हो गए हैं और kim sharma के साथ पब्लिकली कहीं नजर नहीं आ रहे हैं, या फिर उन्होंने अब kim sharma से भी ब्रेकअप कर दिया है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है।